नमस्कार and welcome you to world affairs. मैं हूं प्रशांत धवन। Now recently आपने इस टॉपिक से रिलेटेड बहुत सारे आर्टिकल देखे होंगे जहां पर यह लिखा है कि रिपोर्ट्स के अनुसार इजराइल ने भारत से हेल्प मांगी है। इजराइल चाहता है कि भारत 1 लाख वर्कर्स भेजे इजराइल में, क्योंकि इन्हें इमीडिएट बेसिस पर जो भी फिलिस्तीनी वर्कर्स थे उन्हें रिप्लेस करना है, क्योंकि गाजा वॉर के बाद से हमने देखा है बहुत सारे फिलिस्तीनी वर्कर्स को वापस भेज दिया गया है। नाउ मैं ये ऐड कर दूं कि ऐसा नहीं है कि इजराइल की सरकार ने कोई चिट्ठी लिखी है भारत सरकार को कि हमारे लिए हेल्प भेजो, अभी के अभी प्लेन में वर्कर भेजो, ऐसा कुछ नहीं है। इजराइल की जो सरकारी कंपनियां हैं, जो प्राइवेट कंपनियां हैं, प्राइमरली कंस्ट्रक्शन सेक्टर में वो लोग 1 Lakh Indian Workers को हायर करना चाहते हैं। और यहाँ पे आपके माइंड में कई क्वेश्चन आएंगे कि वेट, फिलिस्तीनी वर्कर्स के साथ क्या हुआ और इसराइल प्राइमरली इंडियन वर्कर्स ही क्यों चाहता है। बार बार ये रिपोर्ट सामने क्यों आ रही है कि इंडियंस रिप्लेस कर देंगे फिलिस्तीनियों को इन इजराइल। Now पहले तो ना एक बार इजराइल फिलिस्तीन का मैप देखते हैं और मैं आपको एक बहुत बेसिक डिफरेंस बताऊंगा दोनों की इकोनॉमी और एवरेज सैलरी में। Now Israel और फिलिस्तीन दोनों अपने आप में कंट्रीज हैं। एज एन इंडियन मैं दोनों को देश ही बोलूंगा क्योंकि इंडिया दोनों कंट्रीज को रिकॉग्नाइज करता है। तो अब यहाँ पे आप देख पाओगे ये इजराइल है और ये यहाँ पे जो दो टुकड़े आपको मिल जाएंगे, एक तो गाजा पट्टी और वेस्ट बैंक, दोनों को मिलाकर बनता है फिलिस्तीन देश। Now Israel और फिलिस्तीन बिल्कुल एक लोकेशन पे आपको मिलेंगे, मगर लिविंग स्टैंडर्ड्स की अगर मैं बात करूँ ना, इजराइल और फिलिस्तीन में ज़मीन आसमान का फर्क है। इजराइल देखिए एक प्रॉपर डेवलप्ड इकोनॉमी है, इजराइल एक विकसित देश है। और अगर हम यूनाइटेड नेशंस का ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स देखें, जो मेरे हिसाब से एक बहुत अच्छा तरीका है चेक करने का कि एक कंट्री की ओवरऑल एवरेज पॉपुलेशन की हालत क्या है, वहाँ पर लोग कितना कमाते हैं, कितने प्रॉस्परस हैं, तो उसमें इजराइल की रैंक देख के ना आप लोग शॉक्ड रह जाओगे। अगर मैं इजराइल टाइप करूँ ना यहाँ पे, इधर आप देख पाओगे इजराइल की रैंक है 22। पता है किन कंट्री से ऊपर है इजराइल? इटली, फ्रांस, पोलैंड, इन सब कंट्री से कई गुना बेहतर है इजराइल लिविंग कंडीशंस के मामले में, ओवरऑल ह्यूमन डेवलपमेंट के मामले में। और फिर अगर हम बात करें एवरेज सैलरी की कि एवरेज सैलरी इजराइल में कितनी रहती है, तो मैं कहूँगा एवरेज सैलरी ना 2.5 से लेकर 3 लाख इंडियन रुपए के आसपास है। इतना आराम से इजराइल के लोग कमा लेते हैं। वेरास फिलिस्तीन में देखिए सिचुएशन कंप्लीटली डिफरेंट है। फिलिस्तीन ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में आपको इजराइल के कंपैरिजन में बहुत पीछे दिखेगा, इवन दो आबादी इस देश की बहुत ज़्यादा कम है, फिर भी ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में इतना पीछे होना शॉकिंग है। इंडिया की रैंकिंग भी काफ़ी कम है, बट अगेन हमारे जो नंबर्स हैं वो कहीं और ही होते हैं, 1.4, बिलियन, तो दुनिया का सबसे पॉपुलेटेड कंट्री कहते हैं हम आज के समय इंडिया को। तो एक बड़े कंट्री में ऑब्वियसली आपको ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स के इश्यूज दिखेंगे, बट छोटे कंट्रीज में यूजुअली माना जाता है कि ह्यूमन डेवलपमेंट काफ़ी हद तक हो जाती है, बट फ़िलिस्तीन में ऐसा हुआ नहीं है। यहाँ पर जो एवरेज सैलरी है ना फ़िलिस्तीन में, वो भी आपको इंडियन रुपीस में अगर हम देखें तो सत्तर हज़ार से लेकर 1 लाख रुपए के आसपास मिल जाएगी। वैसे डेटा चेक करोगे आप तो कई जगह 1,20,000 के आसपास लिखा होगा, मगर मैंने और डीपर रिसर्च करी है तो मैं कह सकता हूँ कि ऑन एन एवरेज एक फ़िलिस्तीनी आदमी सत्तर हज़ार से लेकर 1 लाख इंडियन रुपी के आसपास कमा लेता है। ना हमें एक बार को लग रहा होगा कि बहुत ज़्यादा अच्छी सैलरी है इंडिया में, 1 लाख रुपये हर महीने आप कमा रहे हो तो बहुत अच्छा है, मगर हमारे यहाँ उसके हिसाब से चीज़ें भी काफ़ी सस्ती है, रिलेटिवली सस्ती है। और एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि फ़िलिस्तीन के लोग जो थोड़ा बहुत लिविंग स्टैंडर्ड मेंटेन कर भी पाते हैं, जो सत्तर हज़ार रुपये 1 लाख के आसपास की जो सैलरी की मैं बात कर रहा हूँ, वो पॉसिबल तभी हो पाती है जब इनके वर्कर्स बड़ी संख्या में, लाखों की संख्या में इसराइल में जाते हैं वर्क परमिट लेकर और काम करते हैं। जी हाँ, इसराइल फ़िलिस्तीन के रिलेशंस जैसे भी हों तब भी फ़िलिस्तीन के लाखों लोग हर साल जाते हैं इसराइल में, यहाँ पर काम करते हैं, पैसा कमाते हैं और वापस जाते हैं। और इसी तरीके से फ़िलिस्तीन में कई घर चलते हैं और ओवर द ईयर्स इनकी जो एवरेज सैलरी है वो भी ठीक ठाक रही है, क्योंकि इसराइल में सिंस लेबर लॉ स्ट्रांग है, एक डेमोक्रेटिक कंट्री है इसराइल, तो यहाँ पे मिनिमम वेज का भी सिस्टम है, तो वर्कर्स ठीक ठाक यहाँ पर कमा लेते थे। मगर जब से इसराइल और हमास की वॉर स्टार्ट हुई है ना, उसके बाद से हमने देखा है कि इसराइल ने हजारों लाखों फ़िलिस्तीनियों को वापस अपने देश में भेज दिया है। रीज़न क्या है? रीज़न बहुत ही सिंपल है, सिक्योरिटी रिलेटेड इश्यूज। इसराइल की सिक्योरिटी एजेंसीज को डर ये है कि जो फ़िलिस्तीनी नागरिक वर्कर परमिट लेकर काम कर रहे हैं इसराइल में, जो अभी इसराइल बॉम्बिंग कर रहा है गाज़ा की, वो सब देखकर अगर मान लो उनमें से कोई वर्कर बहुत गुस्सा हो जाते हैं, कुछ वॉयलेंस कर देते हैं इसराइल में, तो इससे इसराइल के जो नागरिक हैं उनकी सेफ्टी पे खतरा आ जाएगा। तो इसलिए बहुत सारे फ़िलिस्तीनी वर्कर्स को वापस भेज दिया गया इनके देश में। अब ऑब्वियस सी बात है, इन वर्कर्स को रिप्लेस करना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ एक प्रीवियस वीडियो में, इसराइल की इकोनॉमी इस वक्त गिर रही है। यहाँ पे आप देख पाओगे, इस पर मैंने वीडियो अपलोड करी थी करीब आठ दिन पहले। इसराइल की जो इकोनॉमी है ये 11% श्रिंक कर गई है। ये बात रिसेंटली बताई है यूएसए की इन्वेस्टमेंट फर्म जेपी मॉर्गन ने। यहाँ पे आप देख पाओगे Israel's economy set to shrink 11% as Hamas war escalates. और इसका रीजन क्या है? देखिए, रीजन प्राइमरली ये है, पहली बात तो वर्कफोर्स की शॉर्टेज। दूसरा इशू ये भी है, इसराइल भी ऐसा नहीं है कोई बहुत बड़ी आबादी वाला देश है। इसराइल की टोटल पॉपुलेशन है 90 लाख के आसपास, 90 लाख 1 करोड़ के बीच में इनकी आबादी है। और सिंस इनकी आबादी इतनी कम है तो इनकी मिलिट्री को एक्टिव रखने के लिए, मिलिट्री के नंबर्स हमेशा बना के रखने के लिए यहाँ पे कॉन्स्क्रिप्शन का सिस्टम है। मतलब कि एक सर्टन एज के बाद आपको मिलिट्री ट्रेनिंग दी जाएगी, उसके बाद आप अपना जो भी काम करना है, पढ़ाई करनी है, यूनिवर्सिटी में कहीं पर पढ़ना है, वो सब आप कर सकते हो। हाँ, याद रहे, बीच में अगर मान लो चिट्ठी आ जाती है कि देश की सेवा करने का टाइम आ गया है, आपको बस अपना बैग पकड़ना है और बॉर्डर की तरफ चल देना है, आपको जो इसराइल की आर्मी है वहाँ पे एनलिस्ट कर लिया जाएगा। और सिंस आज के समय इसराइल एक बहुत ही बड़ा ऑपरेशन कैरी आउट कर रहा है गाजा में, इसराइल में ऑलरेडी बहुत सारे जो वर्कर्स थे वो मिलिट्री पर्सनल में कन्वर्ट हो चुके हैं, क्योंकि नंबर्स इसराइल की मिलिट्री को चाहिए थे, वो जो नंबर्स हैं इनके लोगों से ही आए हैं। तो वर्कर्स की जो शॉर्टेज है ना इसराइल में, इसकी वजह से प्रॉब्लम्स आ रही है, इनकी जो कंपनीज हैं सफ़र कर रही है, कंस्ट्रक्शन के जो प्रोजेक्ट्स हैं ये अटक गए हैं। तो इसलिए अब न्यूज़ आ रही है कि इसराइल नीड्स इंडियंस और लाखों की संख्या में इनको इंडियन वर्कर्स चाहिए होंगे, तभी इसराइल का जो कंस्ट्रक्शन सेक्टर है ये स्टेबलाइज हो पाएगा। और इसलिए बातचीत स्टार्ट हो चुकी है। इसराइल बिल्डर्स एसोसिएशन ने ये कहा है कि ये अपनी सरकार से बातचीत कर रहे हैं, इंडियन गवर्नमेंट से बातचीत कर रहे हैं कि एक ऐसा प्रबंध बनाया जाए जिससे इंडियन वर्कर्स बड़ी संख्या में जल्दी से उनको वीज़ा इशू हो, जो भी प्रोसेस हो जल्दी हो, और वो बड़ी संख्या में जल्दी से जल्दी इसराइल आ पाए। ऑब्वियसली इंडिया में बहुत सारे वर्कर्स हैं जो इसराइल जाना चाहेंगे, ठीक ठाक सैलरी वहाँ पर मिल जाती है, जितना वो इंडिया में कमाते थे ऑब्वियसली उससे ज़्यादा ही कमा रहे होंगे इसराइल में। हालांकि आप एक बार वो कह सकते हैं हमास बीच बीच में जो रॉकेट लॉन्च कर देता है उसका क्या इशू, थोड़ा बहुत सिक्योरिटी का इशू रहेगा ऑब्वियसली। मैं ये तो नहीं कहूँगा कि इसराइल हंड्रेड परसेंट सेफ है, बट उनका जो आयरन डोम है वापस सिचुएशन को संभाल रहा है। उसके अलावा इसराइल की जो मिलिट्री है ये भी काफ़ी एक्टिव हो गई है, तो मैं कहूँगा इसराइल रिलेटिवली काफ़ी सेफ है। जो एक बार को इन पे अटैक हुआ था पाँच हज़ार रॉकेट्स का, लगता नहीं है कि सिमिलर अटैक फिर से होने वाला है। और इसके बाद एक क्वेश्चन आप ये भी पूछ सकते हैं कि इसराइल स्पेसिफिकली इंडियन वर्कर्स ही क्यों चाहता है। देखिए, इन्हें बड़े स्केल पर वर्कर्स चाहिए क्विकली। इंडिया एक फ्रेंडली कंट्री है, तो इस टाइप का जो एक वर्क रिलेटेड एग्रीमेंट है इंडिया के साथ ये कर सकते हैं at a very fast notice. ऐसे रिलेशंस इसराइल के किसी अफ्रीकन कंट्री के साथ नहीं है। यूरोप से ऑब्वियसली वर्कर्स निकलते नहीं हैं, यूरोप से स्किल्ड लेबर निकलती है, सेम केस रशिया का है। यहाँ पर भी आप देखो साउथ अमेरिका से भी इतने वर्कर्स निकलते नहीं हैं। प्राइमरली आप कह लीजिए जो लेबर है आज के समय वो इंडिया से ही आ रही है। चाइना का भी सेम केस है, चाइना से भी ये अफोर्डेबल लेबर इतनी निकलती नहीं है। तो इसलिए इसराइल के लिए इंडिया एक परफेक्ट कंट्री है। पाकिस्तान बांग्लादेश को ये अवॉइड करेंगे क्योंकि दोनों कंट्रीज इसराइल को officially as a country accept करते नहीं हैं। तो इंडिया एक ऑब्वियस चॉइस है। इंडिया की लेबर थोड़ा बहुत इंग्लिश भी समझ लेती है। ओवरऑल दोनों कंट्रीज़ के रिलेशंस भी काफ़ी स्टेबल हैं, तो ऐसा नहीं है कि कल को इंडिया की लेबर को भी वापस लाना पड़ेगा, कुछ इशू हो जाएगा। सो इसलिए बहुत सोच समझ कर ही इसराइल की जो बिल्डर्स एसोसिएशन है ये इंडिया के साथ एक डील करना चाहती है। और अगर यहाँ पे आपका क्वेश्चन है कि क्या इस सबसे इंडियन इकोनॉमी पे कोई बड़ा इंपैक्ट आएगा कि 1 लाख वर्कर्स हमारे जा रहे हैं इसराइल में, मैं कहूँगा नहीं।
आ, क्योंकि देखो इंडिया की जब हम बात करते हैं ना तो नंबर्स अलग ही लेवल के होते हैं। मैं आपको बताऊं, पिछले ढाई साल में देखा गया 28 लाख इंडियंस बाहर गए थे काम करने के लिए। इनमें से बहुत से इंडियंस हैं वो लेबर सेक्टर को बिलोंग करते हैं, तो लाखों इंडियंस वैसे ही हर साल दो साल में बाहर जाते हैं। तो अचानक से 1 लाख इंडियंस, ठीक है, इसराइल अगर एक्सेप्ट करता है डेफिनेटली कई लोगों को अच्छा कमाने का अवसर मिलेगा, मगर इंडिया के लिए, इंडियन इकोनॉमी के लिए कोई एक बहुत बड़ा एक बूस्ट नहीं है। ऐसा नहीं है कि रेमिटेंसेस हमारे बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे, बट फिर भी मैं कहूँगा कई लोगों के लिए अच्छी बात है और दोनों कंट्रीज़ के जो इससे रिलेशंस हैं और स्ट्रांग होंगे। इसराइल देखेगा इंडिया को as a proper dependable partner, जो ना सिर्फ हमास द्वारा किया गया जो आतंकवादी हमला था उसकी निंदा करता है, साथ ही साथ इसराइल को जो आज के समय एक इकोनॉमिक सपोर्ट चाहिए, जो लेबर की शॉर्टेज है इसराइल में, उस शॉर्टेज को पूरा करने का भी काम करता है। और फाइनली यहाँ पे मैं आपसे पूछूंगा एक क्वेश्चन। क्वेश्चन ये है कि उत्तराखंड स्टेट में एक हंगर प्रोजेक्ट चल रहा है भारत का, इस हंगर प्रोजेक्ट को किस कंट्री ने सपोर्ट करने की अनाउंसमेंट करी है? यह है यहाँ पे आपकी ऑप्शन यूएसए, यूके, इसराइल या फिर नॉर्वे। इस पर रिसेंटली बहुत आर्टिकल पब्लिश हुए हैं कि ये कंट्री इंडिया की उत्तराखंड स्टेट में फूड सिक्योरिटी प्रमोट करने में हेल्प करने वाला है। तो कमेंट सेक्शन में करिए आंसर। सही आंसर मैं आपको नहीं दूंगा, जो लोग सही आंसर करेंगे कोशिश करूंगा कि उनकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूं। और unacademy के देखिए ऑफर चल रहे हैं आज के समय, ये जो ऑफर्स हैं इनको आप यूज़ कर सकते हैं टू गेट डिस्काउंट। तो कमेंट सेक्शन में लिंक आपको मिल जाएंगे, आप यहाँ पर कोर्स ओपन करके you can use the code PD10 और आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। और जो सेल्स टाइम टू टाइम आती रहती है इनका भी आप लाभ उठा पाएंगे। So this is the end of the video. Thanks for listening and as always may the gods watch over you.